Hey guys and what's up भाई ये ना ये जो वीडियो तुम देख रहे हो ना मेरा थर्ड टेक है। पहले मैंने पूरी वीडियो शूट कर ली और ब्लर आई।
नहीं है वो सानिया की आंटी की है and she share this.
Second time वो ब्लर वीडियो देख के मेरा इतना दिमाग ख़राब हुआ कि मैं माइक को ऑन करना भूल गया। एंड अब ये मेरा थर्ड टेक है। सो तुम्हें I know मैं थोड़ा अगर टायर्ड लग रहा हूँ और अगर बीच में ये वीडियो ब्लर हो जाए तो प्लीज़ हम प्लीज़ सह लेना, क्योंकि अब मैं फिर से रीटेक नहीं ले सकता। So hey guys and what's up, क्या हाल चाल है तुम सबके? I hope कि जैसे भी हो बहुत सही हो। सो, ये जो वीडियो है वो है सानिया की। सानिया ने हमसे ये स्टोरी शेयर करी थी। सो, सबसे पहले thank you so much Sania for sharing your story. And actually ये जो कहानी है वो सानिया की भी नहीं है, वो है रीमा की, जो कि है सानिया की आंटी। सो, इस टाइम जो रीमा है वो है थर्टी सिक्स ईयर्स की। एंड uh, ये कहानी पूरी चालू होती है आज से दस साल पहले। सो, सानिया अपने घर वालों के साथ गोंडिया में रहती है जो कि महाराष्ट्र में है। एंड जो रीमा है वो पुणे शिफ्ट हो गई थी क्योंकि उसे स्टडीज़ करनी थी, उसे जॉब करनी थी। तो हम पहले रीमा के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। सो जो रीमा है वो इंटेलिजेंट है, वो सेल्फ इंडिपेंडेंट है, उसे कुछ करना है खुद के दम पे, एंड वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल है। सो, ये तीनों चीज़ें आगे चल के काम आएंगी तो याद रखना। तो रीमा ने पुणे से ही पहले स्टडीज़ करी, सब कुछ करा एंड पुणे में ही उसकी जॉब हो गई। सो, वो पुणे में ही जॉब करने लगी एंड वहीं पे शिफ्ट हो गई थी। तो एक फ्लैट था जहाँ वो अकेले रहती थी। तो ये पुणे में शिफ्ट हुए I guess उन्हें हो गए होंगे तीन चार साल हो गए होंगे। तो सब कुछ बहुत नॉर्मल था वहाँ पे, ऐसा कुछ नया नहीं था। सो जॉब जब लगी थी तो रीमा की टाइमिंग सुबह से शाम तक की थी एंड रात को फ्री होती थी तो फ्लैट में आके अपना टाइम स्पेंड करती थी, फ्लैट में आके खाना बनाना ये सब, या तो दोस्तों के साथ घूमने चले जाएगी, ठीक है, नॉर्मल पुणे की लाइफ। तो और ये दस साल पहले की बात है। सो रीमा की लाइफ में सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था, काफ़ी अच्छी एक जॉब थी, काफ़ी अच्छा पैकेज था, मतलब काफ़ी सेटल्ड थी सब चीज़ें, ठीक है। तो एक दिन आता है कि रीमा की ऑफिस में जो कलीग होती है उसका बर्थडे होता है। तो अब बर्थडे होता है तो ये पूरा ग्रुप बैठता है, ये सोचता है कि क्या करें यार, बर्थडे है, कुछ बढ़िया करते हैं आज के दिन। तो क्या होता है कि इन सब का प्लान बनता है क्यों ना आज हम नाइट आउट करें और कहीं घूमने जाएंगे, बढ़िया से अपना घूमेंगे फिरेंगे, मज़ा मारेंगे। तो रीमा बोलती है ठीक है डन है। एंड ये लोग ऑफिस के बाद निकल जाते हैं अपनी गाड़ियाँ लेके, मस्त घूमते हैं, पूरा क्लब जाते हैं, यहाँ वहाँ घूमते हैं, पार्क में घूमते हैं। पुणे की लाइफ नाइट में बहुत अच्छी है, तो काफ़ी इंजॉय करते हैं। एंड एक टाइम के बाद they like कि ठीक है डन करते हैं सब कुछ एंड घर चलते हैं भाई, थक गए। तो ये सब बोलते हैं ठीक है डन है। सो ये घर आ रहे होते हैं तो गाड़ी वाड़ी वाले अभी चले गए होते हैं, इन्हें ड्रॉप एक जगह ड्रॉप कर दिया होता है जहाँ से आराम से अपने घर तक जा सकते थे। तो ये पूरा एक ग्रुप होता है, तीन चार लोग होते हैं और रीमा के घर के आसपास ही रहते थे सारे। तो ये बोलते हैं ठीक है हम पैदल चल जाएंगे, काफ़ी अच्छा मौसम भी हो रहा है, बढ़िया है, तो चलते हैं। तो ठीक है, अब ये लोग चल रहे होते चल रहे होते हैं तो क्या होता है ना, एक एक गली आती है जहाँ पे जो स्ट्रीट लाइट्स होती है वो नहीं होती, मतलब होती है बट ख़राब होती है, तो अंधेरा होता है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा कि यूँ समझ लो तुम्हें टॉर्च जलानी पड़े या फ्लैश लाइट ऑन करनी पड़े।
तो ये लोग आराम से अपना चल रहे हैं, चल रहे हैं, चल रहे हैं। तो ना रीमा को ऐसा महसूस होता है कि ना उसके पैर के नीचे कुछ आ गया है, मतलब उसे फील होता है। तो वो फ्लैश लाइट से देखते हैं तो देखते हैं कि ये तो नींबू और मिर्ची है। एंड रात के टाइम में यहाँ पे नींबू मिर्ची, बट पुणे का शहर है, मतलब पुणे है तो यार इतना ना लोग सोचते नहीं है, तो वो सोचते हैं कि यार किसी ने फेंक दी होगी। नॉर्मली लोग लगाते तो अपने गाड़ी में लगाते हैं, बाइक में लगाते हैं, तो गिर गई होगी, फेंक दी होगी, तो साइड कर और चल घर चलते हैं यार, बहुत टायर्ड हो गया। तो रीमा भी बोलती है हाँ सही है सही है, चलो साइड करते हैं नींबू मिर्ची। एंड सब अपना घर घर जाते हैं। तो जैसा कि मैंने तुम्हें शुरू में बताया था कि जो रीमा का फ्लैट है वो वहाँ अकेले रहती थी। तो फ्लैट में वो एंटर करती है तो वो ना पूरा फ्लैट एकदम अंधेरा होता है फ्लैट में, क्योंकि ऑब्वियसली रीमा बाहर है तो कोई लाइट्स ऑन नहीं थी, सब ऑफ थी। तो रीमा को मतलब ऐसा ध्यान रहता है कि ये रहा मेरा रूम, तो हॉल की क्या ही ऑन करूँ, नॉर्मल चलती है रीमा। थोड़ा सा ही आगे उसका रूम होता है तो बस चप्पल वप्पल जो भी शूज़ पहने होते हैं उतारती है एंड अपने रूम में जाती है नॉर्मली, वहाँ जाके फ्रेशन अप होती है, ड्रेस चेंज करती है एंड ठीक है सोने लगती है। तो जब सोने लगती है ना तो ये चार साल उसे पुणे में हो गए थे और इस फ्लैट में शिफ्ट हुए, तो पहली बार उस दिन उसे ऐसा लगा कि यार मैं अकेली हूँ। मतलब वो एक एक एहसास नहीं होता कि तुम तुम उस फ्लैट में अकेले हो, तुम तुम लोनली हो, एक अजीब सी फीलिंग आती है। मैं तुम्हें कैसे एक्सप्रेस करूँ, मतलब अजीब सी आती है कि कोई नहीं है अभी, अगर कुछ भी हो जाए तो मैं क्या करूँगी या फिर समथिंग लाइक that. तो उसे वो वियर्ड फीलिंग आने लग जाती है। तो वो सो नहीं पाती उस उस रात को सो नहीं पाती यही सब सोच के। तो कैसे कैसे करके सुबह होती है तो बोलती है चलो ठीक है अब ऑफिस जाना है, रेडी हो जाते हैं। तो रेडी होने लगती है रीमा एंड पूरा रेडी होके जैसे वो रूम खोलती है, हॉल में आती है और जो वो देखती है हॉल में जो उसे दिखता है वो देख के उसका दिमाग ख़राब हो जाता है, क्योंकि वो देखती है हॉल में किसी के चलने के निशान है और वो चलने के निशान इस टाइप के है कि मान लो खून है, उसके ऊपर कोई चढ़ा है एंड वो खून के ऊपर ऐसे मतलब उसके अपने पैरों में उसने खून रख दिया नीचे एंड वो चला है, तो ऐसे खून खून के निशान किसी के चलने के, एंड वो जाके ख़त्म होते हैं जहाँ उसने अपनी सैंडल्स या जूते जो भी है वो रखी होती है। तो वो अपने देखती है ये क्या सीन है, तो सैंडल्स को ऐसे उल्टा करके देखती है तो उसकी जो सैंडल्स की सोल सोल होती है ना, नीचे का पार्ट, वो पूरा ऐसे रेड कलर का हो गया होता है कि, और वो जो चलने के निशान होते हैं रीमा के ही होते हैं, वो ऐसे टक टक करके चल रही है। एंड देख लो तुम कितनी रात हो गई है, गार्ड्स आ रहे हैं यहाँ पे ठक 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 कर रहे हैं। I don't know तुम्हें सुनाई दे सुनाई दे रहा है तुम्हें? और ट्रस्ट मी भाई, बचपन में मैं इनसे बहुत डरता था। मैं सो जाता था या तो मैं ऐसे कंबल ऐसे ओढ़ के सोता था, क्योंकि ये लोग घर के बाहर आके ठक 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 करते हैं, सीटी हो जाता है, थोड़ी आगे आते हैं, फिर सीटी हो जाता है, ठक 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 करते हैं। भाई बहुत स्केरी है ये सारी चीज़ें, मुझे तो बहुत लगती थी बचपन में। बाय the way story पे वापस आते हैं। सो रीमा देखती है जूते एंड वो बोलती है ये भाई ये खून ये सब कैसे आया। तो रीमा को कहीं ये चीज़ याद आती है कि यार वो नींबू के ऊपर मैंने पैर रखा था, नींबू से खून कैसा आ सकता है? वो नींबू ऐसे नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। उस दिन बहुत रात थी तो ऐसा हो सकता है कि कोई चूहा मर गया हो, कुछ मर गया हो, गाड़ी वाड़ी चढ़ गई हो चूहे के ऊपर, या होता है तो उसके खून लग गया हो या I don't know. But Reema ये सब सोच रही होती है एंड रीमा बोलती है छोड़ो जान दो, जो भी है साइड रखो। वो पूरा हॉल साफ़ करती है, पोछा वोछा लगाती है एंड वो चले जाती है अपने नॉर्मल ऑफिस। तो एक दो हफ्ते बहुत सही चल रहे होते हैं, बट एक दो हफ्ते बाद सडनली रीमा की ना तबीयत ख़राब हो जाती है और बहुत अजीब तरीके से होते हैं कि भाई आज नहीं बनेगी वीडियो, मुझे लग ही नहीं रहा आज वीडियो बनेगी। कुत्ते भी भौंक रहे हैं, गार्ड पत्थर मार रहा है, भाई देख रहे हो तुम कैसे कैसे माहौल में रह रहा हूँ मैं। <laughs> रात के तीन बज गए हैं लिटरली। रीमा की अब क्या होता है कि तबीयत ख़राब हो जाती है, एकदम से बुखार हो जाता है, एकदम से एकदम से उसकी पर्सनैलिटी चेंज होने लग जाती है, लाइक गुस्सा आने लग जाता है, इरिटेशन होने लग जाती है और ठंड लगने लग जाती है एकदम से, जबकि गर्मी का पूरा मौसम है एंड उसे बहुत ठंड लगने लग जाती है। तो ये सारी बहुत अजीब अजीब सी चीज़ें होती हैं। तो अब रीमा डॉक्टर्स को दिखाना चालू करती है। वो एक डॉक्टर को दिखाती है, डॉक्टर्स कहते हैं कि ये क्या हो गया भाई, डॉक्टर को समझ ही नहीं आ रहा, क्योंकि जो जितने भी टेस्ट कर लिए सब कुछ कर लिया और उन सब चीज़ों में एकदम नॉर्मल है, बिल्कुल, मतलब कोई फॉल्ट ही नहीं है कि तुम्हें कुछ हुआ है। हम डॉक्टर को समझ नहीं आ रहा है कि हम तुम्हें कौन सी दवाई दें, तुम्हें क्या ट्रीटमेंट दें, तुम तो यहाँ एकदम सही दिखा रही हो, तुम्हें तो कुछ हुआ ही नहीं according to the reports. But Reema को अंदर से मतलब बहुत कुछ हो रहा है, उसे दिख रहा है, उसे पता चल रहा है, बट रिपोर्ट्स में नहीं आ रहा। तो वो ठीक है कोई बात नहीं, उस डॉक्टर के पास नहीं, वो ऐसे कर करके ना बहुत सारे डॉक्टर्स को दिखाती है, लिटरली आसपास के क्या मतलब इंडियाज़ के बेस्ट डॉक्टर्स को दिखाती है वो, स्टिल उसको कोई इलाज नहीं मिल पाता। एंड ये जो टाइम पीरियड होता है ना, जो वो जो डॉक्टर्स को दिखा रही है दिखा रही दिखा रही है, ये पूरे दस साल हो जाते हैं। मतलब दस साल से वो सिर्फ डॉक्टर्स को दिखा रही है एंड स्टिल उसको कोई इलाज नहीं मिला है। तो अब हम आ जाते हैं प्रेजेंट में, और अब हम आ जाते हैं जिसने हमें स्टोरी सुनाई है सानिया, उसकी साइड। तो सानिया गोंडिया में रहती है। सानिया इस टाइम अठारह साल की है एंड वो अपने पेरेंट्स के साथ रहती है महाराष्ट्र में, गोंडिया में। एंड सब कुछ सही है, बहुत बढ़िया है। सानिया भी बहुत खुश है अपनी लाइफ से, सब बहुत सही चल रहा है। एंड सानिया के डैड मॉम ये सब सोचते हैं कि यार अब सानिया की छुट्टियाँ पड़ी है, ये ना थोड़ा कोविड का टाइम होता है कि ये वो वाला टाइम है कि जब बीच में एक कोविड ख़त्म हुआ था एंड सेकंड वो आया था, तो बीच में थोड़ा खुल नहीं गया था सब कुछ, तो ये तब का टाइम है। सब सोचते हैं कि यार एक काम करते हैं, गेट टुगेदर रखते हैं, पूरी फैमिली को बुलाएंगे एंड गेट टुगेदर करते हैं, क्योंकि बहुत टाइम हो गया यार मिले नहीं ऐसा।
ऐसा कैसे हो गया? सानिया एंड उसके पेरेंट्स गेट टुगेदर करते हैं गोंडिया में तो सब आते हैं, सारे रिलेटिव्स आते हैं और उसमें आती है रीमा। रीमा भी आती है एंड रीमा के पेरेंट्स भी आते हैं। सो, ये सब काफ़ी टाइम बाद मिल रहे होते हैं, बहुत बातें करते हैं, सब कुछ सही होता है। तो उसमें बताते हैं कि रीमा बताते हैं कि मेरे को ऐसी ऐसी कुछ बीमारी हो गई है एंड इलाज ही नहीं मिल पा रहा है इससे दस साल से मैं लगी हुई हूँ, इसका कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे क्या हो रहा है ये। एंड ये काफ़ी ज़्यादा मतलब वियर्ड है कि डॉक्टर्स को भी समझ नहीं आ रहा कि ये हुआ क्या है। तो जो सानिया के डैड होते हैं बड़े ध्यान से सुन रहे होते हैं कि अच्छा ठीक है तो कोई बात नहीं, हम ट्राई करते रहेंगे, हम दिखाएंगे और किसी को भी। तो कहते हैं हाँ। तो इस टाइम ना थर्टी सिक्स ईयर्स की हो चुकी है रीमा। तो जो रीमा की मॉम होती है वो सानिया के डैड को कहते हैं कि बेटा कुछ इसके लिए कोई रिश्ता ढूंढो, कोई अगर तुम्हारे जान पहचान में तो बताओ, क्योंकि अब काफ़ी उम्र भी हो गई है तो मतलब शादी करनी है यार इसकी। तो उसके डैड बोलते हैं हाँ ज़रूर मैं देखता हूँ। तो ऐसी बात आगे आगे चलते हैं तो बाद में पता चलता है कि रीमा की एक्चुअली सात आठ शादियाँ तय हो चुकी थी, रिश्ते तय हो चुके थे घर वालों की साइड से पूरा, मतलब सब कुछ ये हो गया था कि बस अब शादी करनी रह रही है और बाकी सब हो चुका है। स्टिल उसकी सारी शादियाँ टूटी है। और ये चीज़ें ना मतलब सानिया के डैड को बड़ी अजीब लगती है कि ऐसा क्यों, क्योंकि जैसे मैंने तुम्हें बताया कि रीमा इंटेलिजेंट है, सेल्फ इंडिपेंडेंट है और ब्यूटीफुल है, तो उसकी शादियाँ टूटना इज़ क्यों टूटना, मतलब समझ नहीं आ रहा था किसी को भी। और वो भी एक नहीं दो नहीं आठ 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 शादियाँ, मतलब आठ आठ लोगों ने शादी कैंसिल कर दी, सब कुछ हाँ हाँ ओके पक्का हो जाने के बाद। तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब वियर्ड था, काफ़ी समझ नहीं आ रहा था उसके डैड को, सानिया को। तो सानिया के डैड बोलते हैं ठीक है कोई बात नहीं, एक काम करो रीमा को छोड़ दो थोड़ी देर यहाँ पर, देखते हैं हम कुछ करते हैं। एंड रीमा वहाँ अकेले क्या ही करेगी पुणे में, वैसे ही वर्क फ्रॉम होम चल रहा है तो यहाँ पर रह लेगी। तो वो बोलती ठीक है डन है। तो रीमा और सानिया अब एक रूम में रह रहे हैं, उसके मॉम डैड एक रूम में। तो जब सोने का टाइम आता है तो रीमा और सानिया जब सो रहे होते हैं तो रीमा मोस्टली जल्दी सो जाती है और सानिया आराम से स्टडीज़ कर रही होती है। तो एक दिन दो दिन तीन दिन काफ़ी आराम से बीतता है, सब कुछ सही हो जाता है। तो बट सानिया एक चीज़ नोटिस करती है कि रीमा ना ऐसे नींद में बातें कर रही है अलग लैंग्वेज में, कोई अलग ही लैंग्वेज बोल रही है। एंड आंखें बंद है रीमा की और वो ऐसे मतलब ऐसे बोल रही है, ऐसा बोल रही है जैसे सानिया कोई बोल रही हो कुछ, बट उसे कुछ समझ नहीं आ रहा क्योंकि वो लैंग्वेज ही अलग। सानिया को बड़ा अजीब सा लगता है कि शिट, बट ठीक है नींद में बोलते हैं लोग, कुछ भी बोलते हैं, समझ नहीं आता। एंड ऐसा होता है, फिर कुछ दिन नॉर्मल होता है और एक दिन फिर से रीमा सेम चीज़ें ऐसे सानिया की तरफ उसका इशारा है एंड बोल रही है, और इस बार ऐसे बोल रही है जैसे वो डांट रही हो, जैसे उस पर गुस्सा निकाल रही हो सानिया पे। एंड अब सानिया को डर लगने लग जाता है। और सानिया एक और चीज़ नोटिस करती है कि जो लैंग्वेज ये पिछली बार बोल रही थी रीमा, इस टाइम ये वो वाली लैंग्वेज नहीं बोल रही, इस टाइम वो कुछ अलग लैंग्वेज बोल रही है। सो, सानिया को बड़ा अजीब सा लगता है। सानिया मॉम डैड को बुलाते हैं कि भाई कुछ तो सीन है, थोड़ा डर सा लग रहा है, मतलब ठीक है नींद में बोल रहे हैं बट मुझे डर लग रहा है। तो सानिया के डैड ये सब चीज़ें नोटिस करते हैं एंड वो बोलते हैं कि मैं समझ गया क्या हुआ है, ये अजीब अजीब सी बीमारी होना, रिश्ते टूटना, ये नॉर्मल तो नहीं है। तो सानिया के जो डैड होते हैं वो ना एक मौलवी साहब को जानते थे, तो वो बोलते हैं कि मैं ना मौलवी साहब से मिल के आता हूँ। तो वो जाते हैं, वो मौलवी साहब को पूरा समझाते हैं कि ऐसा ऐसा सीन है, मेरी बहन है रीमा और उसके साथ ऐसा ऐसा हो रहा है। तो मौलवी साहब समझ जाते हैं, बोलते हैं ठीक है मैं तुम्हारे घर आता हूँ कल एंड एक बार देखते हैं। तो बोलते हैं ठीक है। तो मौलवी साहब आते हैं अगले दिन, वो आते हैं, वो घर में एंटर करते हैं तो सबको बोलते हैं तुम पीछे रहो मैं एक बार जाके देखता हूँ। तो बोलते हैं ठीक है। तो अंदर जाते हैं मौलवी साहब, वो कुछ लिखते हैं पेपर में अजीब सा एंड पंद्रह बीस मिनट वहाँ बिताते हैं एंड बाहर आते हैं और सानिया के डैड को अकेले ले जाते हैं कि मुझे तुमसे बात करनी है, अकेले में आओ। एंड जब ले जाते हैं तो सानिया के डैड को बताते हैं मौलवी साहब कि जो रीमा है उसके अंदर छः जिनों की आत्मा या ये समझ लो छः जिन ने पोजेस करा हुआ है रीमा को। और ये सुन के भाई सानिया के डैड मतलब एकदम शॉक, क्योंकि एक जिन दो जिन ठीक है बट छः जिन एक बॉडी में रह रहे हैं दस साल से, कैन you imagine. और उनमें से जो एक जिन है वो होता है रीमा का लवर, वो रीमा की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हुआ होता है, तो वो लवर होता है और उसकी वजह से ही रीमा की कहीं शादी नहीं हो रही होती, टूट रही होती है हर जगह उस जिन की वजह से। एंड ये सब जब मौलवी साहब बताते हैं तो सानिया के डैड बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं कि भाई क्या करें इसका। मौलवी साहब बोलते हैं कि डरने की कोई बात नहीं, मैंने एक ताबीज़ बांध दिया है तो बस वो मत उतारना, बाकी आगे देखते हैं, बट अभी के लिए वो ताबीज़ मत उतारना। तो सानिया के डैड और मॉम सानिया को ये सब चीज़ें नहीं बताते, उसे बस नॉर्मल बताया जाता है कि ताबीज़ नहीं उतारना है, वो आंटी जी की सेफ्टी के लिए, बट बाकी कुछ नहीं है, आप डरो मत। क्योंकि अब सानिया भी यार छोटी है एक टाइप से, तो उसे बताएंगे तो थोड़ा ट्रॉमा भी बढ़ सकता है, कुछ भी, मतलब बच्चे की उम्र है अठारह साल, तो नहीं बताते हैं। तो सानिया बोलती ठीक है मैं नहीं कर, मैं मैं नहीं उतारूँगी। तो ठीक है, फिर से सब सोने लग जाते हैं नॉर्मली। एंड फिर सानिया ना स्टडी कर रही है, स्टडी कर रही है अपनी, रात के बारह एक बज गया, रीमा सो गई है। तो उसे ना ऐसे नीचे देख रही है वो, ऐसे मतलब बुक्स की तरफ, ये बुक्स है तो ऐसे देख रही है। एंड उसे फील होता है कि ना मेरे मेरे को कोई देख रहा है, मेरे साइड में कोई है। तो सानिया जैसे बुक नीचे करके ऐसे देखती है तो वहाँ पे रीमा खड़ी होती है। एंड वो ऐसी ऐसी है रीमा कि बाल आगे ऐसे बोलती है कि मेरा ताबीज़ उतार। वो सानिया को ऐसे बोलती है। एंड सानिया वाज लाइक आंटी क्या हो गया आपको? तो रीमा बोलती है कि मेरा ताबीज़ उतार अभी अभी जल्दी। तो बोलती अरे कोई बात नहीं, आप आप, आप सो जाओ, चलो चलो आप सो जाओ, ऐसे नींद में ही आप बोले जा रहे हो, चलो चलो। उसे कैसे करके छोड़ के आती है बेड तक एंड बोलती है कि सो जाओ। तो फिर वो सुला देती है रीमा को। एंड सानिया भी अब बुक्स वुक्स रखती है, उसका मन नहीं करता पढ़ने का, तो वो नॉर्मली फ़ोन लेती है, ईयरफोन लगाती है, पॉडकास्ट सुन रही होती है एंड सो गई होती है। एंड जैसे सोती है उसे फिर लगता है कि कोई है मेरे पीछे। एंड सानिया एकदम से ऐसे टर्न करती है, फिर रीमा खड़ी है एंड वो बोल रही है पंखा चालू कर, ये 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 खिड़की खोल, मुझे सफोकेशन हो रही है। मतलब वो ऐसे बोलती है कि मुझे मुझे सांस नहीं आ रही, ये ये खिड़की खोल। अब सानिया डरने लग जाती है कि भाई क्या हो गया, ये एकदम से क्या हो गया और ये ऐसे क्यों बोल रही है, एकदम से डांट रही है, खिड़की खोल जल्दी, पंखा चला, मुझे सांस नहीं आ रही जल्दी। सानिया बहुत ज़्यादा डर जाती है और फिर जाती है अपने घर वालों के पास, बोलती है भाई मैं नहीं सो सकती, मैं मैं मेरे को बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा। तो घर वाले भी उठते हैं, वो उस दिन सानिया के साथ ही रहते हैं एंड पूरी रात सब जगे हुए हैं। अगले दिन तो जो सानिया के डैड होते हैं वो बोलते हैं नहीं ऐसे नहीं काम चलेगा, ये करवाना पड़ेगा कुछ। तो वो पंडित जी को भी बुलाते हैं, वो एक्चुअली मौलवी साहब और पंडित जी दोनों को जानते थे। तो पंडित जी भी आते हैं और वो बोलते हैं कि इस घर की पूरी पुष्टि करानी पड़ेगी। जो पंडित जी आते हैं बोलते हैं घर पूरा साफ़ करना पड़ेगा क्योंकि अब बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी हो चुकी है। तो बोलते हैं कि ठीक है साहब करते हैं। पंडित जी को बोलते हैं कि करो जो भी कर सकते हो आप करिए, प्लीज़ करिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो रही हैं। एंड वो ये सारी चीज़ें ना रीमा के मॉम डैड को नहीं बताते, क्योंकि रीमा की मॉम डैड का सबसे पहले तो इन सब चीज़ों पे भरोसा नहीं था, भूत, पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ ये सब। एंड तो वो भी बोलते हैं कि इन सब चीज़ों में हम नहीं लाएंगे, हम ये चुपचाप अपना कर लेंगे। ऑल्दो अपनी दादी को पता है, जो सानिया है उसकी दादी को पता है कि अच्छा ये सब हो रहा है, तो वो सपोर्ट में है कि ठीक है बेटा तुम कर लो, तुम्हें जो सही लग रहा है। तो रीमा के डैड कर रहे हैं। तो पंडित जी को बुलाते हैं। एंडिंग में वो रीमा को एक मंदिर में लेके जाते हैं, वहाँ पे पंडित जी पूरी पूजा वूजा करते हैं एंड बोलते हैं कि अब इसे कुछ दिन तुम रूम में ही बंद रखो, मतलब एक दो हफ्ते, एंड ये ठीक हो जाएगी, डरने की कोई बात नहीं है। और मंत्र दिया होता है जाप करने के लिए कि तुम ये मंत्र करो, जाप करो। तो वही होता है, थोड़े टाइम में ठीक हो जाती है रीमा। सानिया के डैड भी खुश हैं कि चलो यार बहन सही हुई। तो रीमा ठीक होती है, उसे बोलते हैं ठीक है अब तू सही है ना, हाँ तो ठीक है तू पुणे जा आराम से, अब अपना काम कर पुणे जाके, और सब सही है। तो वो चले जाती है। बट जब वो जाती है तो बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। अब इस घर में उल्टी सीधी चीज़ें होने लग जाती है, मतलब सानिया के घर में गोंडिया में बहुत अजीब अजीब चीज़ें होने लग जाती है कि उसकी जो मॉम होती है वो बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी फ्रस्ट्रेट होने लग गई है सानिया की। सानिया के डैड की मतलब फाइनेंशियल क्राइसिस आने लग गए हैं। और ये लोग भी नोटिस करते हैं कि इनके कभी कभी ना जब ये सो रहे हैं, सुबह उठ के देखते हैं तो इनके पैरों में ना ऐसे किसी के नाखून के छीलने के निशान हैं इनके पैरों में। और सानिया के डैड फिर एक बार वो मौलवी जी के पास जाते हैं और बोलते हैं कि ऐसा ऐसा सीन है, और पंडित जी के पास जाते हैं, दोनों के पास इस बार बताते हैं। तो वो बोलते हैं कि किसी ने तुम्हारे घर पे अभी भी मतलब नेगेटिव एनर्जीज है वो पूरी तरह नहीं गई है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग थे क्योंकि छः छः थे और दस साल से थे तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग थे, और तुम्हें ये सब सही करना पड़ेगा, ये या तो घर छोड़ो या तो इसकी बहुत मतलब पूजा होती है वो करवाओ। तो बोलते ठीक है, और पूरी पूजा वूजा भी करा देते हैं, सब करा देते हैं, बट स्टिल कुछ समझ नहीं आता। कुछ टाइम बाद सानिया के जो डैड है उनकी डेथ हो जाती है, उनकी डेथ हो जाती है। और ये बहुत शॉकिंग होता है क्योंकि जो उनकी डेथ होती है वो किसी एक्सीडेंट या किसी वजह से नहीं होती है, वो एक इंटरनली कोई डिसीज़ होती है उसकी वजह से होती है। But the shocking part is कि आज से मतलब जब डेथ हुई है उससे एक हफ़्ता पहले तक वो एकदम सही थे, मतलब एकदम तंदुरुस्त, एकदम हेल्दी। तो ऐसा कभी सोचा ही नहीं था किसी ने कि एकदम से एक हफ्ते में ही कोई ऐसी इंटरनली डिसीज़ हो जाएगी कि उनकी डेथ हो जाएगी। और ये जब होता है ना तो उसकी मॉम बोलती नहीं ये घर में कोई सीन है भाई, ये या कुछ तो करना पड़ेगा। तो एंडिंग में वो मौलवी जी और पंडित जी को साथ बुलाते हैं उस घर में, एंड वहाँ पे एक मेन यज्ञ जो होता है वो करवाते हैं। पूरा यज्ञ जब हो जाता है तो उसके बाद फाइनली पंडित जी बोलते हैं कि अब वो नेगेटिव एनर्जी नहीं है यहाँ पर, अब हमें फील नहीं हो रही, तो now you are safe. And जब वो चले जाते हैं, सानिया एंड उसकी मॉम अभी तक, मतलब इस बात को दो साल हो चुके हैं, तो दो साल से सानिया बता रही है कि अभी तक ऐसा कुछ फील नहीं हुआ, अब एकदम नॉर्मल है सब कुछ। बट ये कुछ ऐसी चीज़ है जो वो बताते बताते मतलब बहुत ऑब्वियसली यार किसी को भी ट्रॉमा आ सकता है इन सारी चीज़ों से। तो ये थी सानिया की स्टोरी, ये थी रीमा की story. Reema is okay now, Reema एकदम सही है, खुश है, एंड सानिया एंड उसकी मॉम सब खुश है। बट ये थी आज की story guys. So I hope कि तुम्हें ये स्टोरी अच्छी लगी हो। एंड अगर अगर आज तुम्हें मेरी स्टोरी टेलिंग में थोड़ी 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 सी वो लग रही हो कि क्या बोलते हैं टायर्डनेस हो गया है या थोड़े थोड़े सुस्ती सी आ रही है, तो इस वजह से आ रही है क्योंकि ये मेरी थर्ड टाइम मैं शूट कर रहा हूँ। और तुमने ये भी देख लिया कि तीसरी बार में भी कभी चौकीदार आ रहा है, कभी कुत्ते भौंक रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है। सो, ये वाली में बड़ी मेहनत लगी है भाई साहब। So yeah that's it for today guys. I I hope कि तुम्हें अच्छी लगी। I know कि ये काफ़ी टाइम बाद आ रही है ये वीडियो, काफ़ी टाइम हो गया। बाय the way time यार थोड़ा लग जाता है एक्चुअली। मेरा जो दूसरा चैनल है मैं उसके लिए भी कभी कभी व्लॉग एडिट करता हूँ और उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। सो अगर तुमने चेकआउट नहीं किया तुम जाके देख सकते हो। By the way thank you so much. तुम सब मेरे को यार इंस्टाग्राम पे पूछते हो कि भाई नई वीडियो कब आ रही है, नई वीडियो कब आ रही है। अच्छा भी लगता है बट साथ में समझो <laughs> थोड़ा टाइम लगता है यार। ऑल दो मैं ट्राई करूँगा, अब से मैं ट्राई करूँगा कि बहुत जल्दी जल्दी वीडियो लाऊँ। सोचा तो मैंने यही है, हमने सोचा कि हर हफ्ते एक वीडियो आएगी।
मिनिमम, मैक्सिमम इससे ज़्यादा भी आ सकती है। सो बट एक वीडियो तो हर हफ्ते आएगी। और मैं एक, एक हम शेड्यूल भी कर सकते हैं कि जैसे फ्राइडे हो गया या सैटरडे हो गया, इस दिन आनी ही आनी है, हम ऐसा भी कर सकते हैं। सो चलो अगर ऐसा कुछ होता है मैं तुम्हें अपडेट देता हूँ अपने इंस्टा पे, इंस्टा पे कहीं पे भी, तो करेंगे, है ना, करेंगे। तुम लोग मुझे बहुत सपोर्ट कर रहे हो, thank you so much for that. And जितने सपोर्ट कर रहे हो सब्सक्राइब भी कर लो, ठीक है। हमने ट्वेंटी थाउजेंड अभी क्रॉस करे हैं, बट मेरा गोल फिफ्टी थाउजेंड का है, जल्दी करेंगे हम। एंड मेरा सेकंड चैनल भी तुम चेकआउट कर सकते हो। सो सेकंड चैनल में मैं अपने व्लॉग्स डालता रहता हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें डालूंगा। एंड इंटरेस्टिंग पार्ट मैं सोच रहा हूँ कि अगर तुम्हें मेरी स्टोरी टेलिंग अच्छी लग रही है तो व्लॉग्स के साथ साथ मैं उसमें अपनी स्टोरी टेलिंग भी डाल सकता हूँ, नॉट हॉरर बट कुछ अलग, कुछ फनी, कुछ अच्छी अच्छी स्टोरी टेलिंग बताऊँगा। तो जल्दी जल्दी इस चैनल पे भी जाओ अगर तुम्हें मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है। एंड या देखो यार कुछ कुछ चीज़ें तो अच्छी लगी जाएगी आई होप। तो that's it for today, bye bye guys and take care.